इस दुनिया में भगवान ने स्त्री पुरुष को बड़े ही रोचक तरीके से बनाया है प्राचीन काल से अब तक बहुत से लोग जीवित हुए और ना जाने कितने लोग स्वर्ग लोग चले गए लेकिन क्या आप जानते हैं कि हम सभी अपने कर्मों के अनुसार स्वर्ग और नरक के द्वार जाते हैं शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि जो व्यक्ति अच्छे कर्म करता है मरने के बाद वो स्वर्ग में रहता है जबकि यदि कोई व्यक्ति बहुत बुरे कर्म करता है तो उसे नर्क की सजा मिलती है इनसान को अच्छे कर्म की सलाह दी जाती है विवाह अच्छे कर्म करे यदि उसके द्वारा भूलवश कोई गलत कार्य हो जाता है तो उसकी भी सजा यही पृत्वी लोग में मिल जाती है यदि वह जानबूज कर कोई गलत कार्य करता है तो उसकी सजा प्रित्वी लोग के साथ साथ नर्क लोग में भी उसे कड़ी यातनाएं दी जाती है और अगला जन्म भी ऐसे प्राणी के रूप में होता है जो की बहुत ही भयानक होता है अर्थात वह एक राक्षस जाती के जानवर कुल में पैदा हो सकता है और उसे जानवर के रूप में दिन रात मिहनत कराया जाएगा और वह इसके बाद भी कुछ खाने को नहीं पाएगा जब भी अच्छे कर्म करने वाले व्यक्ति को अच्छे अच्छे पक्वान के साथ नर्ख में आराम से रहने को मिलता है और मनुष्य जीवन भी उसे प्राप्त होता है मनुष्य योनी में जन्म लेने के बाद वो व्यक्ति आराम के साथ जीवन व्यतीत करता है बुरे कर्मों की सूची में यह भी आता है जो लोग नगना होकर सनान करते हैं और रातरी में सोते समय भी नगना अवस्था में होते हैं ऐसे में हम आपको बता देना चाहते हैं कि रातरी के समय हमारे पूरवज हम से मिलने आते हैं अर्थात हमें देखने आते हैं कि हम कैसे हैं और यदि हमें वो नगन अवस्था में देख लेंगे तो वह ऐसे ही चले जाएंगे अर्थात जो हमें आशिरवाद मिलना चाहिए उससे हम वंचित हो जाएंगे इसके अलावा हमारे इश्ट देव भगवान भी हमसे मिलने आते हैं, हमारे कर्मों का लेखा जोखा रात्री में लेने आते हैं और इस समय यदि हम नगन अवस्था में रहते हैं तो वह रुष्ठ हो जाते हैं और हमारे भाग्य में बुरे कर्मों की एक गिंती और बढ़ जाती है, अर्थात हम नरक लोग के भागी हो जाते हैं इसके साथ साथ जो पूरी तरह से नगन होकर सनान करते हैं वह भी पाप के भागीदार होते हैं क्योंकि भगवान श्री कृष्ण जी ने गोपियों को यह कहा था कि हमें नगन अवस्था में सनान नहीं करना चाहिए इसलिए वो गोपियों के कपड़े लेकर छुप जाते थे कृष्ण का कहना था कि इस प्रकार से खुले में नंगा होकर नहीं सनान करना चाहिए जहां हर किसी की नजर आसानी से आप पर आ जाए हमें किसी भी परिस्थिती में किसी खुले स्थान पर नगना होने से बचना चाहिए और घर में भी ऐसी स्थिती से बचना चाहिए किसी भी नदी या नहर में भी पूर्ण रूप से नगना होकर नहीं सनान करना चाहिए इससे ईश्वर की कृपा रुपने लगती है और धन हानी के संकेत तुरंत ही मिलने लगते हैं मित्रों पुरानों के अनुसार एक बात और आपको बता देना चाहते हैं घर में बच्चा चाहे जितना छोटा हो उसके सामने भी कपड़े नहीं बदलना चाहिए क्योंकि इससे पूर्व जन्म और अगले जन्मे जानवर के रूप में पैदा होने के संकेत बनते हैं मित्रों सामुद्रीक शास्त के अनुसार पूर्व जन्में व्यक्ती क्या कुछ होता उसे नगनता के कारण कुछ-कुछ याद आने लगता है इस प्रकार से जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसे अपने ही घर के सदस्यों की नगनता याद आ जाती है जिससे उस बालक का चरित्र खराब हो सकता है जो की अगले जन्म के लिए नर्क के द्वार खुलने का कारण बनती है